और एक बड़ी खबर जम्मू से सामने आ रही है, जम्मू EFO स्टेशन पर धमाके की जाच, अब NIA करेगी ये नई अपडेट आपको दे रहे हैं, जाच के लिए मौके पर पहुंची है NIA की टीम, पुलिस और फॉरिंसिक टीम स्पॉट पर पहले से ही मौझूद है एक बड़ा धमाका हुआ, अलाकि ये लो इंटेंसिटी धमाका था, पास की दो इमारतों को नुकसान पहुंचा है, गनीमत इस बात की कि किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है, देखिए अब मौके की तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं, ड्रोन से अटैक की जानकारी मि पहुंची और अब NIA इस पूरे मामले की जाच करेगी, अंकित हमारे सयोगी हमारसा जुड़गे मिन से जानकारी हासल करते हैं, अंकित एक बड़ी अपडेट आ रही है, कि अब इस धमाके की जाच NIA करेगी, देखिए फिलाल तो खबर जो है, वो सूत्रों के अवाले से नहीं आ रही है कि NIA जो है, वो मोके पर पहुतने वाली है, और जो जाच है, वो करना शुरू हो जाएगी, लेकिन इन सब के बीच, आप यह समझी कि ड्रोन के जरिये जो सूतर है, वो साफ दोर पे कहरें कि ड्रोन के जिए दो जो ब्लास्ट है, लो इंटेंसिटी ब्लास् टीवी नाइन वारतवर्ष के पास CCTV फोटेज एक्स्क्लीजी ती आस पास के घर की और वहां पर आप देख सकते हैं कि उस एक टाइम पे एक बच्चे 45 मिनट पे जब यह ब्लास्ट हुआ, कि किस तरीके का यह ब्लास्ट होगा, वहीं दूसरी तरफ पूरे तरीके से जो सर लो इंटेंसिटी ब्लास्ट होए से लेकिन इन सब के पीश लगातार रक्षा मंतरी ने भी बात की है, जो जानकारी निकल के सामने है, जो उन्होंने ट्वीट भी किया है, लेकिन इस समय पूरी तरीके से जो टेकनिकल एरपोर्ट है, जो अंदर स्टेशन है, इंडिन एर अंकित गरीमत इस बात किये कि किसी के हतात होने की कोई जानकारी नहीं है, लेकिन घटना अपने आप में बहुत बढ़ी है, क्योंकि रक्षा मंतरी ने भी खुद पूरे घटना की जानकारी लिया और उसके बाद एक नई अपडेट ये कि एन आईये भी जाज करेगी, क्य आतंकी गतिविदी से जोड़कर देखा जा रहा है इसे? उत्र जो है, वो साफ दोर से बता रहे है, दो लो इंटेंसिटी जो ब्लास्ट है, वो इसे हाला कि माइनर बिल्डिंग को नुक्सान जरूर हुआ था, एक अमरे को एक हॉल के बीच में नुक्सान जो है, लेकिन जनीमत यह है कि किसी भी तरीके से किसी भी रक्ति की इंजर होने की बिल्कुल अंकित, एक और नई अपडेट आ रही है, शुरूआत में यह का जा रहा था कि किसी के घायल होने की कोई जानकारी नहीं है, लेकिन अपडेट अभी किये कि एरफोर्स के दो जवान मामुली रूप से चोटिल हुए हैं, घायल हुए हैं इस पूरी घटन आमें, शुक्रिया आपका अंकित फिलाल अपडेट देने के लिए तो एक और नई जानकारी है, जमू एफो स्टेशन के पास जो ब्लास्ट हुआ है उसमें दो जवानों के घायल होने की जानकारी मिल रही है, लगातार इससे जुड़ी अपडेट जो भी होगी सबसे पहल आपकार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्षपर